देश की राजधानी दिल्ली में लागडाउन का एलान क्या हुआ? सराब की दुकानों पर लोगों की बीड उमड़ पड़ी सराब की दुकानों पर जबरदस भीड देखने को मिर रही है लोग एक एक पेटी सराब बीयर की बोतलें खरीद कर घर ले जा रहे हैं सिर्फ यहां ही नहीं बलकि दरियागंज अन्य कई छेतरों का भी यही हाल है सराब के ठेकों पर भीड लगातार बढ़ती जा रही है कई जगे दुकान के बाहर लंबी-लंबी कतारें देखने को मिर रही हैं कुछ दिखानों पर सोसल डिस्टेंसिंग के नियमों की दज्जियां उडाती हुई देखने को मिर रही हैं इसलिए लेने आया है कि यह अलकों इसमें इंजेक्शन फैदा नहीं करेगा यह अलकों फैदा करेगी यह जितनी दारू बिच्टी है कि उतने बंदे सही रहेंगे जैनल शराबी है तो शराबियों को फरक पड़ेगा यह दवाई से मारे को कोई असर नहीं होगा हमारे को पैक से असर होएगा मेरे को 35 साल हो गया पीता हुए मैंने आज तक कभी दोज नहीं ली दूसरी यह लेते हैं एक पैक रोज का उसमें हमारी दोज चलती है पर ठेका खोलना चाहिए ठेका खोलना चाहिए सबसे बड़ी डाक्टरों के पास बच जाएंगे हम हस्पताल जाने से अभी तक बचे हुए और आगए भी बचेंगे आगए भी बचेंगे पुल मिलाकर नजारा बैसा ही है जैसा पिछली बार लागडाउन के बाद सराफी दुकाने खुलने पर हुआ था जगए जगए पर बेबड़े लगे हुए हैं और बड़े बड़े स्टॉक यानि की बड़े बड़ी पेटियों को ले जाते देख रहे हैं दिल्ली में पहले राजी सरकार ने बीकेंड लागडाउन का एलान किया था जो सुक्रवार की सामसे सो मार सुबह तक लागउ था लेकिन अब बिगड़ते हालात को देखते हुए एक हफ़ते का लागडाउन लागउ कर दिया गया है लागडाउन 19 अप्रेर राज 10 वजे से सो मार सुबह पांच वजे तक लागउ रहेगा दिल्ली में कहन सरकार के दप्तर खुले रहेंगे लेकिन अधिकारियों करमचारियों को अपना आईकार दिखाना होगा दिल्ली सरकार के सभी दप्तर सभी प्राइवेट दप्तर बन रहेंगे